गुड मॉर्निंग एवरीवन आज हम लोग क्लास वन हिंदी बुक का चैप्टर नंबर नाइन मेला रीडिंग करेंगे। आज हम लोग बुक रीडिंग करेंगे। देखो, मैं रीड कर रही हूँ, आप सब लोग अंडरलाइन करना। पेज नंबर थर्टी थ्री मेला। बिसन के घर के पास दशहरा मैदान में मेला लगा था। उसके चचेरे भाई बहन प्रशांत और अनीता भी मेला देखने आए थे। सभी मिलकर शाम के समय मेला देखने गए। मेले में बहुत भीड़ थी। वहाँ पर तरह तरह की चीज़ें बिक रही थी। कुछ दुकानों पर सुंदर सुंदर खिलौने सजे हुए थे। विशन ने बैटरी से चलने वाली कार, प्रशांत ने मोटर बाइक और अनीता ने जापानी गुड़िया खरीदी। चारों ओर लाउड स्पीकर का शोर हो रहा था। मेले में तरह तरह के झूले लगे हुए थे। सब बच्चों ने मिलकर झूला भी झूला। एक मिठाई की दुकान में उन्होंने मिठाइयाँ खाई। मेले में गुब्बारे वाला गुब्बारे बेच रहा था। सब बच्चों ने गुब्बारे खरीदी। Page number thirty four thirty four देखो। एक स्थान पर, एक स्थान पर मेले में खेल तमाशा भी हो रहा था। सब बच्चे ने मिलकर जादू का खेल देखा। जादूगर बड़े निराले खेल दिखा रहा था। खेल देख, देखते समय नन्ही अनीता का हाथ अपनी माँ के हाथ से छूट गया। अनीता वहाँ भीड़ में खो गई। सब लोग उसे ढूँढने लगे। वो खि, वह खिलौने, खिलौनों की एक दुकान पर खड़ी होकर नाचते हुए भालू को देख रही थी। उसकी माँ की नज़र उस पर पड़ी। माँ को देखकर अनीता उससे लिपट गई। फिर उसकी माँ ने उसे समझाया कि इस तरह मेले में हाथ छोड़कर इधर उधर नहीं जाते। अंत में सबसे सबने कठपुतलियों, कठपुतली का खेल देखा। खेल देखकर सब लोग बहुत प्रसन्न हुए और खुशी खुशी घर वापस आ गए। ये चैप्टर आज हम लोग सिर्फ़ रीडिंग का किए हैं, फिर नेक्स्ट क्लास में ये चैप्टर मैं आप सब लोगों को समझा दूँगी, ठीक है? Thank you. ये आज का होमवर्क है, आज भी आप सब लोग भी ये चैप्टर को रीड करना। Thank you.